कि जिस्टर का नाम बलवींदर को रहें लग वल्ला गारे भाइए वाले सिटर के कि गैवाई जा है हैं कि इनको ऐसे प्राप्लम शुरुई जब इनके गले में गिल्टी थी तो पहले अपनी प्राप्लम को लेकर जब डॉक्टर के पास कहीं तो डॉक्टर ने इंकी जो मैड मेडिसन दी एक मेने की क्योंकि इनके गले में गिल्टी थी और एक मेना जे सिस्टर ने मेडिसन काई फिर भी अच्छे नहीं हो पा रहे थे फिर डॉक्टर ने बताया कि आप अपनी टेस्ट करवाओ रिपोर्स करवाओ हो सकते गोई और प्रॉब्लम हो जिसके कान आप अच एक्सरे को भी देखेंगे और जो रिपोर्स हैं हम उसको भी देखेंगे और इन रिपोर्स में जो इनकी हाड की प्रॉब्लम थी वह इस रिपोर्स में और आक्सरे में आई थी और बहुत सारी रपोर्टस हैं, और मैडिसन भी खा रहे थे, एक साल हो चुका था कि ऐसे मैडिसन खा रहे थे, और जिसके कान बहुत परिशान थे, क्यों के इनको साल एने में बहुत दिक्षत रहती थे, जै बताती ही, जब भी घर से बजार भी जाते थे, तो फंप की मानी है बहुत ज़्यादा डर लगता था इनको ऐसे लगता था जैसे सांस लेने में बहुत ज्वत दिक्त आरे मेरी सांस बंद हो जाएगी एस सा इन को बहुत सारी तकलीफ में रहते थे और जिसके कान इस इसलिकम है यह बहुत सारी मेडिसन दो खा रहे थे फिर कि इसने इनको गुड़नी उस दियर जैसे संक्ति में और संक्ति को अटेंड करते रहे और जैसे संक्ति में बढ़ते गए और पॉजिटीव नैक्टिव प्रेयर को करते रहे तो जो पंप की मदश से सास लेते थे तीन मैंने पहल उस पंप को जिस सिस्टर ने शोड दिया था और फिर जैसे संक्ति में बने रहे तो मैडिसन तो इस सिस्टर के चाल रही थी जो साल आने में प्रॉब्लम थी और रोजी जै मैडिसन लेकर खाकर ही सोते थे और जिस सिस्टर बताते हैं कि जैसे जिस संक्ति में आये और प्रभु के दास ले अंड प्रातना कर रहे थे तो जिस सिस्टर के उपर भी ले अंड प्रातना होई आँ हम इस क्लिप को देखते हैं जैसे प्रभु के दास के द्वारा ले अंड प्रातना होई तो उस दिन से जिस सिस्टर बताती कि एक मीना हो चुका है कि जिस इस सांस लेने में दिक्कत आती जी मैडिसन खा रहे थे वोट मैडिस्टन को भी इस सिस्टर ने शोड दिया है और एक जो एक साल के इस प्रॉब्लम से परिशान थे आज जी सिस्टर उस प्रॉब्लम से टोटली फ्री हो चुकें इस काई नीजिए परमेश्र का थैंक्स करते हैं थोपको ये प्रोब्लम इक साल पहले वे था? यहाज अगे तरह दोक्टर ने बताया के पहले आप अपटाया के आपने घले के में गल्ति थी दोपर आप शके बाद आप डॉक्टर को मिलेग और डॉक्टर ने कहा कि आप क्या करऊ एँ? जब आपने करवाया तो आपकी हाठ की प्रॉब्लम आई जिसमें अपकी एक इक कॉंस लैप फेपड़े में क्या आगया रेशा इनफेक्शन हो गया जिसकी कारण आपको सांस लेने में तकलीब थी और आप जो सांस या वो पंप से लेते थे कुछ लेते डिया कैसे लगता था उसमें को बहुत बुरा कि जोड़ा सावी चलना दो यह ही सोच के इंगांडा कि सात में ले कर चलू जब बजार जाते थी बहर जाते तब युशे सामें कर जाते दिला जै मतलब उसके बिना कभी भी ऐसे सांस रुक जाती थी? मतलब चलने से रुक जाती थी, पानी देकर नहाने से भी डर लगता है। अचा, जब आप नहाते थे तब भी जब पानी डालते तो आपको ऐसे लगता था, जैसे मुझे कुछ हो जाना है। जब आपके मन में विचा रहाते थे? क्या सोचते थे थे? कि ये पतानी ये सर्दिया जो है ना पतानी मैं जी पाऊंगी कि नहीं? तिक ना मौत का डर कितना होता है? बीमारी का डर कितना होता है? कि पतानी शायद में जिंदा रह पाऊंगी भी? कि नहीं? बलो पता नहीं कि शायद मैं जिंदा रह पाऊंगी के नहीं क्योंकि तकलीप इतनी बढ़ गी थी बीमारी इतनी बढ़ गी क्योंकि इस पंप से सांस लेना कोई शोटी बात नहीं समझा रही है और जब आप प्रभु की हजूरी में आए अपनी पॉजिटिव बातों को सीखा उसके बात अपनी रेगुलर मीटिंग को अटेंड करना शुरू किया रो नी रो नी कोई बात नी आसो पर मिश्ण आपने आपको बिल्कुल क्या कर दिया आप रोने रोना नहीं है अभी तो ख इस मिनिस्ट्री में आए और अपने रेगुलर मीटिंग को अटेंड करना शुरू किया और आप अनुगरे की पॉजिटिव बातों को सीखते रहें और उस्षास करते रहें फिर आपने लिखा कि अब एक महिना पहले भी पहले तो चलती थी पर आकर भी एक महिने पहले आप मैडिसन खाते थी आज आपको कितना टाइम हो गया कि आपने जो मैडिसन एक साल से खाते थे और शोर दी एक महिना हो गया अभी कोई मैडिसन नहीं खाते हैं अभी पंप से आप सांस लेते हूं अपको चलने फिरने में तकलीप है थोड़ा से लोगों को दिखाई यह मैक पड़ अपंदौर कर्णार ते कौश्य नहीं करना संदे नहीं है ओके यह चंद कदम चलते थी तो इनको पंप लेना पड़ता था पंप से सांस लेना पड़ती थी समते हो अब किसने फ्री किया है परमेशन है परमेशन है अपको लग रहा है कि यह थोड़ा दो थीन चक्कर लगाएं जो जिसको सांस की प्रोब्लम है हाट की प्रोब्लम है वो भोलेगा तो उसके अंदर से ऐसे आए गिवाज हम बोलो बोलो मैं बिल्कुल ठीक हूँ मैं बहुत जारा खुश हूँ इतना जारा कि मैं बता ही नहीं सकती हूँ एक बार जोर से जोर से सरुशक्तिवान परमेशन की आम तारीब करें है वो महान है उसके लिए कोई भी काम कठिन नहीं है आमें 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 हालेलुया समते हूँ परमेशन हारीग को फ्री करना चाहता है हारीग को अच्छा करना चाहता है वोलो क्या है वो हारीग को क्या करना चाहता है हारेग को हारेग मनुश को जीवन देना चाहता है इसलिए उसने अपने जीवन का बलिदान किस पर दिया कुरूस पर दिया किया के नि दिया इसलिए उसने अपने जीवन का बलिदान आपके लिए कुरूस पर दिया पर लोगों को पता नहीं है कि उसने कुरूस पर जो जीवन हमारे लिए दिया वो क्यों दिया ये दुख तक करना चालीप वहलाँप परिशानियां चिंता जिकरस जिकलेस जगडा नशे हर चीज ये क्यों है इसलिए प्रभुन ने कहना सत्य को जानों सत्य तो मैं क्या करेंगा क्या करेंगा सत्य तो मैं आजाद करेगा जैसे ये क्या होगे आजाद होगे क्या होगे आजाद होगे और परमेशन हारे को क्या करना चाहता है आजाद करना चाहता है क्या करना चाहता है हारे को आजाद करना चाहता है अज कितनों लोगों का विशास है कि मैं आजाद होकर जाओंगी जाओंगा कितने लोगों का विशास है कितने लोगों का विशास है कि मैं आज परमेशक्तरी हजुरी में से सेम नहीं जाओंगी जाओंगा है के नहीं है पर आज अपने उससे पहले अपने मन को फिराना है क्या करना है उससे पहले अपने मन को फिराना है क्या करना है समझे हो उसके लिए अपने मन को तियार करना है ठीक है ठीक है इन सब गवाहियों के लिए हम जोर से परमेशे की तारिफ करेंगा जोर